नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का 21 सितंबर 2019 के नाइन्थ क्लास मैथ्स के INGLISH MEDIUM के वीडियो में, जिसमें हम बच्चों सॉल्व करेंगे WORKSHEET नंबर 34 को। तो ये जो WORKSHEET नंबर 34 है ये एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी के ऊपर है। ये एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है बच्चों? एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी होती है जिसमें हम किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, किसी चीज़ की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, लेकिन वो एक्सपेरिमेंटल होती है। एक्सपेरिमेंटल मतलब हम किसी, हम बहुत बड़े इवेंट की बात करते हैं। तो पिछली बार हमने पढ़ा था कि सपोज कीजिए सिक्का उछाला, तो सिक्का उछालने पे हेड भी आता है और टेल भी आता है, तो हम हेड और टेल दोनों की प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं अलग-अलग। ऐसे ही क्वेश्चन उन्होंने दे रखा है। उससे पहले फॉर्मूला उन्होंने बोला कि required previous knowledge understanding of experimental probability, इसको करने से, इस चैप्टर को, इस WORKSHEET को करने से पहले आपको एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है वो पता होना चाहिए। तो वो कहता है children you know that you know that to calculate experimental probability of an event E we use the formula P E is equals to number of cases favourable to event E upon total number of cases. तो जो केसेस हमारे लिए फेवरेबल हैं और जो केसेस फेवरेबल नहीं हैं। Let's solve some questions based on experimental probability. तो कुछ क्वेश्चंस उन्होंने सॉल्व कराए हैं। पहला क्वेश्चन है, a tyre manufacturing company kept a record of distances covered before a tyre needed to be replaced. The table shows the result of 100 cases. तो क्या है, एक टायर कंपनी ने रिकॉर्ड रखा कि कितने किलोमीटर चलने के बाद उनका टायर ख़राब होता है। उन्होंने अपने जो 1000 टायर बेचे थे उन बिके हुए 1000 टायरों का रिकॉर्ड रखा, तो उन्होंने देखा कि 20 टायर ऐसे थे लेस देन 4000, मतलब 4000 किलोमीटर भी नहीं चले और वो ख़राब हो गए। 210 टायर ऐसे थे जो 4000 से 9000 के बीच में ख़राब हुए। 325 टायर ऐसे थे जो 9001 से 14000 के बीच ख़राब हुए, और 445 सबसे ज़्यादा टायर ऐसे थे जो 14000 से भी ज़्यादा चले। अब उनका सवाल आपसे क्या है, उनका सवाल ये है कि if you buy a tyre of this company what is the probability that, अगर आपने इस कंपनी का टायर ख़रीदा तो अब अब वो कहता है कि प्रोबेबिलिटी निकालो कि it will need to be replaced before it has covered 4000 kilometre, मतलब वो 4000 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने से पहले ही ख़राब हो जाएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो हमने कहा भाई ऐसे कितने केस थे जिसमें 4000 किलोमीटर से भी कम में टायर ख़राब हुआ था, तो वो देखते हैं ऐसे केस कितने हैं, 20। तो हमने कहा हो जाएगा द फ्रीक्वेंसी 20 बटे में टोटल कितने केस हैं 1000, तो 20 बटे हज़ार, वन बाय फाइव।
ये वैसे वन बाई फिफ्टी होगा, वन बाई फाइव नहीं होगा, ये वन बाई फिफ्टी होगा, तो WORKSHEET में गलती है। दूसरा है it will last more than 9000 kilometre. अब 9000 किलोमीटर से भी ज़्यादा चलेगा। अब ध्यान से देखिए, 9000 किलोमीटर से ज़्यादा कितना हो सकता है? ये 9 से 14 भी हो सकता है और 14000 से ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये दोनों ही 9000 से ज़्यादा हैं। तो 445 जमा 325 यानी कि 770, और क्या हो जाएगा टोटल 770 केस में 9000 से ज़्यादा किलोमीटर चला, और कुल कितने केस हैं 1000, तो ये हो गया 770 बटे में 1000। और तीसरा है it will need to be replaced before it has covered somewhere between 4000 kilometre and 14000 kilometre, मतलब 4000 से 14000 के बीच, तो 210 और 325 इनको ऐड कर दिया हमने दोनों को, और बटे में रख दिया 1000, क्योंकि 1000 जो है टोटल जो टायर है, जो केस है वो 1000 है। आगे बढ़ते हैं, जिसका आंसर हमारा आ जाएगा 535 बटे में 1000 यानी 107 बटे 200। दूसरा एग्जाम्पल है the record of weather station shows that out of past 250 consecutive days its weather forecast was correct 175 times. तो मौसम विभाग ने मौसम का आंकड़ा देखा और उन्होंने देखा कि 250 दिन उन्होंने जो अनुमान किया था, उन्होंने बताया था कि बारिश होगी या धूप होगी, उसमें से 175 बार वो सही थे। 175 बार जो उन्होंने बोला, चाहे बारिश बोली चाहे धूप बोला, जो उन्होंने बोला वो हुआ। लेकिन कुछ बार जो उन्होंने बोला वो नहीं हुआ। कितनी बार नहीं हुआ? तो अगर 200 में से 175 बार उनका बोला हुआ हुआ तो 200 घटा 175 कितना होएगा? 75 ही आ जाएगा। तो 75 बार ऐसा हुआ कि उन्होंने कुछ बोला लेकिन वो सही साबित नहीं हुआ। तो what is the probability that on a given day it was correct, what is the probability that it was not correct? तो ऐसी क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो करेक्ट थे और ऐसी क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो करेक्ट नहीं थे? तो हमने सॉल्यूशन लिखा, the number of days for which the record is available, कितने दिन का अवेलेबल है? 250। सही थे 175 दिन, तो सही वाला प्रोबेबिलिटी आ जाएगी 175 बटे में दो सौ, one seventy five upon two fifty, seven by ten, zero point seven. और number of days when the forecast was not correct, कितनी बार करेक्ट नहीं था? 75, तो 75 अपॉन 250, 3 बाई टेन, 0.3। अब ध्यान से देखिए, सही था 0.7 और गलत था 0.3, दोनों को प्लस कर दोगे तो आ जाएगा 1। तो इसको भी हमें हमेशा याद रखना है, किसी भी चीज़ के होने की और ना होने की पॉसिबिलिटी हमेशा 1 होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे आपको क्वेश्चन है, Consider the frequency distribution table given below which gives the weight of 38 students of a class. तो 38 बच्चों का, 38 बच्चों का वेट आपको दिया हुआ है। 31 से 35 9 बच्चों का वेट है, 36 से 40 5 बच्चों का, 41 से 45 14 बच्चों का और 46 से 50 3 बच्चों का। ऐसे ही 51 से 55 दो बच्चों का है और 56 से 60 एक बच्चे का, 61 से 65 चार बच्चों का वेट है। क्वेश्चन है find the probability that weight of students in the class lies in the interval 46 से 50। तो आप प्रोबेबिलिटी निकालो कि जो वेट आपने निकाला है वो 46 से 50 के बीच बच्चे का हो। तो हम क्वेश्चन में देख लेते हैं कि 46 से 50 जो वेट था वो कितने बच्चों का था। तो देखिए 46 से 50 कितने बच्चों का वेट था, तीन बच्चों का। तो प्रोबेबिलिटी भी क्या आ जाएगी, तीन अपॉन थर्टी एट। फॉर्मूला सीधे सीधे लगा, probability of event is equals to weight of students in 46 to 50 kg interval upon total number of students 3 by 38. ऐसे ही सेकंड पार्ट इसका क्या है, find the probability of weight of students is more than 50 kg, 50 kg से ज़्यादा। तो 50 केजी से ज़्यादा वाला क्या हुआ, number of students with less than 50 kg weight और 50 किलो से कम, सॉरी 50 किलो से कम लिखा है या ज़्यादा लिखा है, ओह ये 50 मोर देन 50 के जी है, तो यहाँ शायद एक गलती से लेस देन लिखा गया क्वेश्चन में, इसको भी मोर ही कर लेना। यहाँ पे, यहाँ पे मोर आएगा, लेस नहीं आएगा। With more than 50 K G weight कितने होंगे, देखो 50 के जी से ज़्यादा वाला होगा या तो 51 से 55 में, या 56 से 60 में, या 61 से 65 में। तो तीनों को हमने ऐड कर दिया, टोटल आ गया 7। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट हो जाएगा सेवन अपॉन थर्टी एट। दूसरा क्वेश्चन है, to know the opinion of students about the football game a survey of 200 students was conducted. The data recorded is as in the following table. 200 बच्चों का सर्वे लिया गया जिसमें से 135 बच्चों ने कहा कि उनको फुटबॉल पसंद है और 65 बच्चों ने कहा कि उनको फुटबॉल पसंद नहीं है। तो हमने कहा ठीक है, चेक कर लेते हैं। सात बटा अड़तीस तो हमारा आ गया number of students who like football 135 और number of students who dislike football 65। Total students 200 है। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट निकाला, number of students who like football, पहले लाइक की प्रोबेबिलिटी निकाली है तो लाइक अपॉन टोटल यानी ट्वेंटी सेवन बाई फोर्टी, आपका आंसर आ जाएगा one thirty five by two hundred करने के बाद। और दूसरी साइड हमने किया स्टूडेंट्स हु डिसलाइक फुटबॉल, जिनको फुटबॉल पसंद नहीं है, अपॉन टोटल स्टूडेंट्स, तो ये आ जाएगा 65 जिनको पसंद नहीं है अपॉन 200 यानी थर्टीन बाई हंड्रेड। तो बच्चों हमने मैथ्स की WRKSHEET सॉल्व कर ली आज की आपकी पूरी। साइंस की WRKSHEET भी आपको चैनल में मिल जाएगी। हम आपसे मिलेंगे कल, कल की वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay safe.